नमस्कार मैं अंकिता आज आपके लिए लेके आई हूँ बहुती स्वादिष्ट हलवे की रेसिपी जिसे हम बनाएंगे बिना सूजी बिना आटा और बिना ब्रेड के और अगर आपको घी खाना पसंद नहीं है तो आप इस हलवे को बिना घी के भी बना सकते हैं तो चलिए हलवा बनाना सुरू करते हैं हलवा बनाने के लिए यहां मैंने लिया है डेड़ गिलास दूद ये मैंने मलाई वाला दूद लिया है अब हम इसको गरम होने के लिए रख देते हैं ये मैंने महस का दूद लिया है आप चाहे तो इसकी जगे पैकेट और गाएं का दूद भी इस्तेमाल कर सकते हैं ये हलवा कम खर्च में बनकर तैयार होता है और इसका टेस्ट विल्कुल खोए की मिठाई जैसा लगता है ये खाने में बहुत ही ज्यादा स्वाधिश्ट है तो आप इसे एक बार जरूर ट्राइ कीजेगा जब तक दूद गरम हो रहा है यहां मैंने लिए है आठ टोस्ट ये टोस्ट वो ही है जो आप चाय के साथ खाना पसंद करते हैं आज हम पूरी रेसिपी इसी से बना कर तैयार करेंगे आपने ब्रेड का हलवा तो बहुत बार बना कर खाया होगा एक बार टोस्ट का हलवा भी बना कर खाईएगा अब हम इनके छोटे छोटे पीस करेंगे और mixy jar में डाल देंगे ताकि इनका बारिक पावडर बनाने में आसानी रहे और देखी इसका बिल्कुल बारिक पावडर बनकर तयार हो गया है अब हम इसे एक प्लेट में डाल लेंगे और देखिए दूद भी अच्छे से गरम हो गया है अब हमीस गरम दूद में 3 चमच चीनी के डाल देंगे अब हमीस गरम दूद में जो हमने टोश्ट का पाफडर बना कर तैयार किया था उसको भी डाल देते हैं आप मीठे का इस्तेमाल इसमें उतना ही करें, जितना आप खाना पसंद करते हैं, आप कम मीठा खाना पसंद करते हैं, तो आप इसमें कम मीठा ढालिए, और अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं, तो आप इसमें ज़्यादा मीठे का इस्तेमाल कर सकते हैं, और इसको डालने के बाद कडची से हमें इस तरह से अच्छे से मिक्स करना है इसको इसे बनाते टाइम गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है धीमी आज पर हमें इसे पकाना है इसे हम कड़्ची से चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें जो लम्स है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और देखे जैसे जैसे ये पक रहा है वैसे ही ये गाड़ा होना सुरू हो गया है बस अब हमें इसे इसी तरह से कड़्ची से चलाते हुए धीमियाच पे पकाना है और देखे ये बिल्कुल अच्छे से पक गया है एकदम गाड़ा हो गया है अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अगर आप घी खाना पसंद करते हैं तो इसके उपर एक चम्मच घी का डाल लेजे इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा और अगर आप घी खाना नहीं पसंद करते तो कोई बात नहीं आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं ये टोस्ट का हलवा खाने में बहुत ही जादा स्वादिश्ट लगता है आप एक बार इसे जरूर बना कर खाईएगा और मुझे कमेंट करके बताईएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी अब हम इसके उपर डालेंगे कुछ कटे हुए ड्राइफ रूट वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और वीडियो को एंड तक देखने के लिए थेंक ये